Gian की full form global initiative for academic network, global initiative for academic network. नाम से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पर देश विदेश से सभी लोग जुड़ने वाले हैं। जो भी साइंटिस्ट हैं कि एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो इंटरनेशनल लेवल पर जिस देश, मान लो कई कई देशों के जो है हमारे साइंटिस्ट हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन सब लोगों के लिए एक कॉमन प्लेटफॉर्म बन करके आया है। कौन? Gian, global initiative for academic network. ठीक है जी, बस फुल फॉर्म वाज इंपॉर्टेंट, बाकी बाकी बातें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। समवाय की फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, skills assessment matrix for vocational advancement of youth. इतनी ही बात इंपॉर्टेंट है। क्या? Skill assessment matrix for vocational advancement of youth. तीन बार बोल लीजिए अपने आप से, skill assessment matrix for vocational advancement of youth, vocational advancement of youth, यानी कि युवाओं की जो रोजगार से संबंधित एडवांसमेंट हो जाना, ठीक है। स्किल्स असेसमेंट मैट्रिक्स यानी कि जो हमारे युवा हैं उन लोगों को रोजगार दिलाने के लिए हमें उनकी किस चीज़ की आवश्यकता है, उनमें स्किल डेवलपमेंट की आवश्यकता है। तो बस उसी से संबंधित क्या है, समवाय। बात खत्म। कैंपस कनेक्ट ऑलरेडी चार बार करा चुका हूँ कि बस वाईफाई वगैरह फैसिलिटी देने की बात यहाँ पर होती है। नेशनल ई लाइब्रेरी और रैंकिंग फ्रेमवर्क पे आ जाइए। रैंकिंग फ्रेमवर्क ऑलरेडी मैंने बता दिया है एनआईआरएफ वाला, तो ज़्यादा इसको देखने की आवश्यकता है नहीं अभी। हम्म, अब जो नेक्स्ट बात है वो है ये Times Higher Education World University rankings. ये चीज़ हम कब देखते हैं? ये जो है ना Times Higher Education World University rankings, ये क्या होता है? जैसे अपनी इंडिया लेवल पे क्या हो गया, एनआईआरएफ हो गया, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, ठीक है। इसी प्रकार से जो इंटरनेशनल लेवल पे काम करने वाली संस्था है वो ये है, ठीक है, टाइम्स Higher Education है ना, कहाँ गया, हाँ, Times Higher Education world rank, world university frame rankings. अब इस रैंकिंग में अभी एक पोस्ट निकली हुई है असिस्टेंट प्रोफेसर की, तो वहां पर जब मैं पूरी गाइडलाइंस पढ़ रहा था तो गाइडलाइंस के अंदर मुझे जानने को ये मिला कि या तो पीएचडी आपकी कहाँ से होनी चाहिए, भारत से, और अगर आपने बाहर से पीएचडी करी है तो आपकी जो पोस्ट डॉक है, चाहे पीएचडी है, उसकी जो यूनिवर्सिटी है वो university Times Higher Education World University ranking में 500 रैंक तक होनी चाहिए, ठीक है। अगर उसकी रैंकिंग 500 से ज़्यादा है तो your PhD will not be calculated, not considered, you are now, uh, ineligible in this matter, यानी कि आपकी पीएचडी कंसीडर नहीं की जाएगी। तो याद रखना आप लोग भी अगर बाहर से पीएचडी करते हो, कोई भी व्यक्ति, अ, कई बार होता है कि जी हम तो ऑस्ट्रेलिया से करेंगे, हम कनाडा से करेंगे, हम यहाँ से करेंगे, वहाँ से करेंगे, कहीं से भी कर लो, आपकी यूनिवर्सिटी की टाइम्स Higher Education रैंकिंग जो है वो 500 से नीचे ही रहनी चाहिए, ठीक है, 1 से लेकर के 500 तक होनी चाहिए, राइट। और कोशिश करो कि 400 के अंडर रहे या 450 के अंडर रहे तो बहुत अच्छा, ठीक है। इनके अलावा एक और, अ, रैंकिंग एजेंसी है काकरली साइमंड्स, ठीक है, काकरली साइमंड्स रैंकिंग एजेंसीज। तो ये क्या करती हैं, ये भी वही काम करती हैं जो बाकी संस्था कर रही है, ठीक है, खत्म बात यहाँ पे। और नैक के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, रूसा की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। बैचलर ऑफ वोकेशनल स्टडीज एक नया प्रोग्राम बी वोक चला दिया गया था, हालाँकि आज आजकल तो ये चल ही रहा है। फिलहाल ये कह रहा था कि ये स्कीम जो है हर जगह इम्प्लीमेंट हो रही है, तो ये new education policy is important, ये सब इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। कौशल केंद्र आप सब लोग जानते हो, कौशल केंद्र का काम क्या है, वही स्किल डेवलपमेंट वाला काम है, है ना। तो 100 दीनदयाल उपाध्याय सेंटर फॉर, देखो कौशल की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, हालाँकि आज के समय मुझे नहीं लगता कि कौशल की फुल फॉर्म इम्पोर्टेंट है, लेकिन फिर भी क्या पता कोई आउटडेटेड क्वेश्चन पूछ भी ले। तो कौशल की फुल फॉर्म है भाई knowledge acquisition and upgradation of skill, skilled human abilities and livelihood, ठीक है। इसको भी 3 बार पढ़ लो, याद रखने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग कभी भी ये मत करना कि मुझे याद नहीं हो रही कौशल की, कोई पूछ ले आपसे तो आप कौशल की फुल फॉर्म बता दो, नहीं नहीं नहीं, वो काम नहीं करना, बिल्कुल याद नहीं करनी। बट 3-4 बार पढ़ लेने से आपके माइंड में वो क्लिक कर जाएगी, जब आप एग्जाम में देखोगे तो कंफ्यूज नहीं होगे, ठीक है। ऑप्शन तो आएँगे ही ना 4 भाई, छांटना ही तो है, ठीक है, याद नहीं करना, छांटना है, तो छांट लेना बस सही शब्दों को देख करके। Knowledge acquisition ठीक है। यू से एंड अपग्रेडेशन, ठीक है, नॉलेज एक्विजिशन एंड अपग्रेडेशन, तो काउ तो हो ही गया, ठीक है, knowledge acquisition and upgradation. शल से क्या बनता है? Skilled human abilities and livelihood, L for livelihood, L को चेंज कर करके देगा आपको, लर्निंग दे देगा, एल की जगह पे कुछ और दे देगा, ठीक है। तो livelihood is the right word, ठीक है। ज्यादातर ऐसी जो स्पेलिंग पूछी जाती है ना फुल फॉर्म, उनमें क्या करता है, लास्ट वाले वर्ड को चेंज करने की चेष्टा ज्यादा रहती है एग्जामिनर की, ठीक है। तो ये हो जाएगा, बात खत्म। एक है उन्नत भारत अभियान। उन्नत भारत अभियान का क्या काम था कि जो हमारे रूरल एरियाज है ना, वहां पर टेक्नोलॉजी को बढ़ाया जाए। जैसे गांव में पानी की समस्या है, बिजली की समस्या है, तो कैसे हम टेक्नोलॉजी बढ़ा करके उनके काम को, किसानों के काम को, बेसिकली किसानों के काम को हम कैसे आसान कर सकते हैं। जैसे मैं आप लोगों को कल ही मैं और बहन जी डिस्कस कर रहे थे, हमारे गांव में ना एक सामने, घर के सामने एक मंदिर है, तो मंदिर के जो बाबा जी थे महंत, तो महंत जी क्या करते थे, देखो हमारे यहाँ तो घर पे जो है इंजन चलता था, इंजन से हमारी टंकी भरती थी, बड़ी वाली टंकी, और वहां से मोटर से हम अपने घरों में पानी भरते थे। अब क्या हुआ कि जब वो मंदिर था तो मंदिर की जो प्याऊ थी, वहां की जो टंकी थी, वो बाबा जी ने क्या किया कि नहर के पास में जहां बोरिंग हो रखा था वहां पे मोटर लगा दी और मोटर को एक चिप से जोड़ दिया, चिप माने सिम कार्ड से, और सिम कार्ड में फोन नंबर है। आप यहीं से मतलब 5 किलोमीटर दूर बैठे या देश में कहीं भी बैठे हो आप, आप भले ही बाबा जी हरिद्वार में हैं, मोटर लगी है हरियाणा में, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप इधर से मोटर वाले नंबर पे कॉल करो, मोटर ऑन हो जाएगी, ठीक है। दोबारा कॉल करोगे मोटर ऑफ हो जाएगी। सोचो, पानी चालू होना, पानी बंद होना ऑटोमेटिक अपने आप। तो ये क्या है? ये उन्नत भारत अभियान का परिणाम है, जिसमें आईआईटी, आईआईएसईआर और एनआईटी ये सब मिल करके जो है ऐसी ऐसी स्कीम निकालते हैं जिससे जो रूरल इंडिया जो है वो डेवलप हो, वहां पर टेक्नोलॉजी आ जाए, ठीक है। बस इतनी सी बात थी, समझ गए? ओके। तो कल हमने कई देर हम गांव की चर्चा कर रहे थे कि हमारे गांव में क्या क्या ये वो है <laughs> तो ये बात याद आ गई मुझे। देखो अपली अप्लाई भी हो गई आज। Ishan Uday स्कॉलरशिप स्कीम है नॉर्थ ईस्ट के बच्चों के लिए। तो एक चीज को ध्यान रखिए कि इसको याद करने का तरीका क्या है।
Ishan Uday टेक्न क्या स्कीम का नाम बताया भाई? Ishan Uday. ईशान क्या होता है, कोई बता सकता है मुझे? बता दो, नहीं बता सकते।
एंगल होता है सर वो
सर इस दिशा का नाम है दिशा का नाम है कि ईशान कोण हो
कौन सी दिशा होती है?
ईशान कोण हाँ ईशान कोण।
ईशान कोण कहलाता है।
North and east
ईशान कोण कौन सा होता है?
north and east direction.
यज्ञ, यज्ञ करते हो ना आप, यज्ञ करते हो, हाँ ठीक कह रहे हो भाई प्रद्युमन, नॉर्थ ईस्ट, ठीक है।
हाँ हाँ नॉर्थ ईस्ट हाँ।
तो यज्ञ, यज्ञ में जो है, जो दिया आप रखते हो वो कहाँ रखते हो? नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में रखते हो, है ना। दीपक जहाँ रखा जाता है तो कहते हैं कि ईशान कोण में रखिए, तो ईशान कोण कौन सा है? North east. तो ये जो Ishan Uday जो स्कीम है ये किसके लिए है कि नॉर्थ ईस्ट में भी उदय हो। किसका उदय हो भाई? स्कॉलरशिप मिलेगी तो लोगों का उदय ही होगा, समझ गए। तो स्कॉलरशिप स्कीम नॉर्थ ईस्ट के बच्चों के लिए, जिसका नाम क्या है? Ishan Uday. इसी प्रकार से ईशान विकास, ये भी नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट्स के लिए है, इन लोगों को एकेडमिक एक्सपोजर देने के लिए, ठीक है। तो उदय और विकास में अंतर क्या है? विकास जो है ये एकेडमिक एक्सपोजर के लिए है, जबकि उदय जो है वो स्कॉलरशिप है, ठीक है, ओके। तो यहाँ से ये बात हमें रहेगी याद, ठीक है। और इसके भीतर की ज़्यादा कुछ चीज़ें याद रखने की आवश्यकता नहीं है कि आईआईटी, एनआईटी, आईआईएसईआर ये सब काम कर रहे हैं, इतना डीप क्वेश्चन नहीं आएगा, बस आपको याद रखना था, ठीक है। अब आ जाइए साक्षर भारत। साक्षर का मतलब क्या होता है भैया? लिटरेसी अंग्रेजी में, ठीक है। तो साक्षर भारत कैसे होगा, किस चीज के लिए होगा? ये हमारी अडल्ट लिटरेसी के लिए है, यानी कि जो युवा हैं, जो अडल्ट लोग हैं, उनको साक्षर बनाने के लिए। और प्रधानमंत्री जन धन योजना इसके साथ में जोड़ दी। तो ये सीधी सी बात जो याद रखने की है वो एक ही है इसमें कि साक्षर भारत अभियान कैसा है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, स्टेट स्पॉन्सर्ड है या सेंटर प्लस स्टेट स्पॉन्सर्ड है। तो this is a centrally sponsored scheme, इतनी बात याद रखने की है, ठीक है। साक्षर भारत लिटरेसी के लिए है वो तो समझ ही जाओगे, लेकिन इसका काम ये है। अब आ जाओ प्रगति। प्रगति स्कॉलरशिप किसके लिए मिलती है? गर्ल चाइल्ड के लिए मिलती है, यानी कि लड़कियों की पढ़ाई के लिए मिलती है। और किसके लिए मिलती है ये इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। टेक्निकल एजुकेशन के लिए मिलती है। आपको एग्जाम में क्वेश्चन क्या मिल सकता है कि Pragati scheme for girl child Is develop is available to is available to फिर आ जाएगा कि साइंस स्ट्रीम, फिर आएगा जो है आपका ह्यूमैनिटी, सोशल साइंसेज या टेक्निकल कोर्सेज, ठीक है। तो it is for technical education, ठीक है। तो जो बच्चियाँ टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बीटेक वगैरह में आगे जाना चाहती हैं उनके लिए जो स्कीम है वो कौन सी है? प्रगति। इसके तहत उन्हें स्कॉलरशिप दी जाती है, ठीक है भाई, ओके। अब हेफा के बारे में ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताया था। ugc को कौन रिप्लेस करने वाला है? हेफा। हेफा का फुल फॉर्म क्या है? Higher education funding agency,
Agency.
ठीक है। इतनी सी बात इंपॉर्टेंट है, बाकी ये पैसा वैसा हजार करोड़ दो सौ करोड़ ये सब छोड़ दो, ये आपके काम का फिलहाल नहीं है। और ये सब भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात नहीं है। क्रेडिट लिमिट ये वो सब छोड़ दीजिए। ईच इंस्टीट्यूट हेफा will monitor क्या क्या करेगा छोड़ दो, राइट। अब यहाँ पर आ जाइए, Swami Vivekananda scholarship for girl child, ये भी है। अब देखो आ, मेरे से अपने ही यहीं आसपास के कोई व्यक्ति पूछ रहे थे कि मेरी बेटी है, बेटी के शिक्षा के लिए मुझे कुछ मतलब पैसों की आवश्यकता है, कुछ करिए। तो मैंने कहा यार एक काम कर सकता हूँ, मैं गवर्नमेंट स्कीम लेके आ जाता हूँ, बता देता हूँ आपको कि सर ये ये गवर्नमेंट स्कीम है, आपके पास में गर्ल चाइल्ड है तो आप उनके लिए कर सकते हो। तो अब यहाँ याद ये रखिए कि ये सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए है, अगर आपको एक बेटी है तो ये स्कीम का लाभ मिल पाएगा, दो है तो नहीं मिलेगा। ओके, अब ध्यान रखिए कि जो पिछली स्कॉलरशिप थी वो किसमें थी भाई, जल्दी बताओ। टेक्निकल एजुकेशन में, ठीक है। और स्वामी विवेकानंद जो स्कीम है वो किसके लिए है? सोशल साइंसेज के लिए है। प्रगति जो हमारी स्कीम थी, प्रगति किसके लिए थी? प्रगति फॉर टेक्निकल एजुकेशन, ठीक है।
Girl child. Girl child technical education.
हाँ, गर्ल चाइल्ड के लिए ही है, बट टेक्निकल एजुकेशन के लिए है।
Technical education.
स्वामी विवेकानंद जो स्कॉलरशिप आ रही है वो भी गर्ल चाइल्ड के लिए है, लेकिन यहाँ पर दो कंडीशंस हैं कि एक तो सिंगल गर्ल चाइल्ड होनी चाहिए, अकेली लड़की होनी चाहिए, ठीक है, और दूसरी कंडीशन ये है कि ये सोशल साइंसेस के लिए है, ठीक है।
Single girl child.
तो जहाँ प्रगति के अंदर ऐसा नहीं था कि सिंगल गर्ल चाइल्ड, वो सबके लिए था, लेकिन यहाँ पर स्वामी विवेकानंद में एक बेटी होनी चाहिए और वो भी सोशल साइंसेस में पढ़ रही हो, ठीक है। तो सोशल साइंसेस में रिसर्च के लिए ये मिलता है।
तो ugc की ही एक और फेलोशिप स्कीम है। तो आप लोगों में से भी यदि कोई अपने पिता की अकेली पुत्री हैं और पीएचडी करना चाहती हैं तो आपके लिए ugc वाला ये जो दिसंबर वाला एग्जाम है, इसके अलावा इसके अलावा ये स्कीम भी अवेलेबल है। अप्लाई कीजिए इसके लिए।
और सर जिसका भाई है पर सर जिसका भाई है उसके नहीं मिलेगा।
भाई है कोई दिक्कत नहीं है, भाई रहे, भाई से कोई प्रॉब्लम नहीं है, नो इश्यूज फॉर ब्रदर।
हाँ।
चलो।
मेरी बेटी का कराऊँगी अभी वो बस 4 साल की है।
<laughs> जरूर जरूर रिसर्च कराइए उनको सोशल साइंसेज में अगले ही साल।
हाँ।
चलो।
अगले साल नहीं होगा।
हम्म, अब सी आई एच ई सी, इसका फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा कुछ ज्यादा नहीं, नाम से ही समझ में आ जाएगा कि इसका काम क्या है। Council for industry higher education cooperation, ठीक है, नाम से ही समझ में आ गया कि इंडस्ट्री और एकेडमिक्स दोनों के बीच में लिंकेज स्थापित करने के लिए है। जैसे आप सब लोग जानते हैं कि हम नौकरी नहीं लग पाते अच्छी पढ़ाई करने के बावजूद भी, क्यों? क्योंकि इंडस्ट्री का और एकेडमिक्स का दोनों का कोलेबोरेशन नहीं है। जिन कॉलेजेस में प्लेसमेंट के लिए कंपनियाँ नहीं आती, बच्चे बेरोजगार रह जाते हैं, भटकते हैं फिर। और बहुत सारे कॉलेज ऐसे भी हैं जिनकी प्लेसमेंट अच्छी है। एक वर्ड आता है प्लेसमेंट, है ना, हम हमेशा किसके बारे में बात करते हैं? प्लेसमेंट के बारे में बात करते हैं, खास करके टेक्निकल सेक्टर में तो लोग बात करते ही हैं। तो प्लेसमेंट के लिए क्या आवश्यकता है भाई? दोनों के बीच में कोऑपरेशन की आवश्यकता है कि बिजनेस कंपनियाँ, इंडस्ट्री और जो हमारी यूनिवर्सिटी वगैरह है, दोनों के बीच में क्या हो, एक संबंध अच्छा हो। और ये संबंध बनाने के लिए एक काउंसिल बना दी गई जिसे कहते हैं council for higher council for industry higher education cooperation. ठीक है, बात खत्म। आगे बढ़ते हैं। 19 न्यू हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, तो नए खुले थे भैया, इनकी अभी कोई चर्चा बात करने की आवश्यकता नहीं है। एक बात जरूर याद रख लेना यहाँ पर, ट्राइबल यूनिवर्सिटी इन तेलंगाना, तो तेलंगाना में एक ट्राइबल यूनिवर्सिटी खुली है, क्योंकि ट्राइबल से क्वेश्चन आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। अगर पूछा गया यहाँ से तो सिर्फ यही क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है भाई।